जब कभी भी हमें एक best water heater geezer purchase करने के लिए किसी भी shop या फिर dealer point पर visit करते हैं तो salesman की ओर से हमें वो water heater geezer बताया जाते हैं जो उन्हें बेचना होते हैं दोस्तों उनको कोई मतलब नहीं होता है कि आपको किस type का water heater geezer अपने लिए purchase करना चाहिए इवन वो आपको ही भी नहीं बताते हैं कि कितने type के water heater geezer उनके पास available है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि आपको market में दो type के water heater geezer देखने को मिलेंगे एक होते हैं instant water heater geezer और दूसरे होते हैं storage water heater geezer आपको इन दूनों ही option में से कून सा water heater geezer अपने लिए purchase करना चाहिए किस water heater geezer के आपको क्या advantage और disadvantage देखने को मिलेंगे और इनका mechanism में आपको क्या देखने को मिलेगा तो दोस्तों आज कि इस वीडियो में आपको इसी topic के बारे में complete information देंगे जिससे कि आप अपने लिए best buying decision ले पाए दोस्तों इस वीडियो में टूटल में आपको 5 point बताऊंगा और इन 5 point को अच्छे से समझने के बाद आपको इन दोनों ही water heater geezer के बारे में complete information मिल जाएगी point number 1 instant water heater geezer size में छोटी और complete होता है और इन्ही install करना काफी easy होता है और यह price में भी आपको सस्ते मिलेंगे और इन्हें हर कोई afford कर सकता है वह storage water heater geezer दोस्तों आपको size में बड़े और heavy देखने को मलते हैं यह आपको metal body और abyss body दोनों में मिल जाएंगे और इन्ही install करना थोड़ा सा मुश्किल होता है और यह price में थोड़े से expensive होते हैं point number 2 दोस्तों instant water heater geezer आपको एक से लेकर 5 liter capacity तक देखने को मल जाता है वह storage water heater geezer आपको 6 liter से लेकर 25 liter capacity तक के देखने को मिलेंगे point number 3 instant water heater geezer आपको 3000 watt से लेकर 4500 watt तक की capacity की मिलेंगे और यह पानी को जल्दी गर्म करता है वही आपको storage water heater geezer 2000 watt से लेकर 3000 watt तक के देखने को मिल जाएंगे और यह पानी को थोड़ा सा धीरे गर्म करता है point number 4 instant or storage water heater geezer कितनी power consumption करेंगे पहले हम एक standard calculation समय लेता है आगके पास कोई सीगी machine है suppose अगर उसका wattage जो है वो 1000 watt है और उस machine को अगर आप एक घंटे यूज़ करेंगे तो वो एक घंटे में एक unit consume करेंगी वही अगर 2000 watt की है तो अगर आप एक घंटे यूज़ करेंगे तो दो unit consume करेंगी अब हम इसी calculation से instant और storage water heater gizzard का power consumption को समझता है पहले instant water heater gizzard की बात करते है दोस्तो instant water heater gizzard को कम पानी को गर्म करना होता है और उसमें wattage भी जाता होता है तो सिदी सी बात है वो बहुत जल्दी से गर्म कर देगा और अगर आप उससे frequent बार बार यूज़ नहीं करेंगे तो आपका बिजली का consumption कम ही होगा वहीं अगर storage water heater gizzard की बात करें तो उसमें ज़्यादा पानी को गर्म करना होता है सिदी सी बात है ज़्यादा पानी को गर्म करना पढ़ रहा है तो ज़्यादा समय लगेगा और ज़्यादा समय लगेगा और आपको 2000 वाट हो रहा है 3000 वाट का water heater gizzard मिल रहा है तो वह बिजली का consumption भी ज़्यादा करेगा लेकिन ये तो एक हम standard के साफ़ समझे गए है लेकिन actual की बात करें तो वो depend करता है आपकी usage के उपर अगर आपके पास instant water heater gizzard भी है और अगर आप उसे regular frequently use करता है तो सिदी से बात है वो एक अच्छी खास बिजली का consumption करेगा वही storage water heater gizzard है और आप उसे कम use करता है तो सिदी से बात है वो कम बिजली खाएगा और अगर ज्यादा यूज करेंगे तो वो भी आपकी ज्यादा बिजली खाएगा तो सिदा सा calculation है दोस्तों जितना आपका ज्यादा usage रहेगा उतना ज्यादा power consumption होगा पॉइंट नमबर 5 Instant water heater gizzard और storage water heater gizzard में से हमें कुण सा water heater gizzard purchase करना चाहिए दोस्तों ये depend करता है आपकी usage के उपर अगर आप बाल्टी में गर्म पानी डाल कर नहना पसंद करते हैं या फिर kitchen के बरतनों को धोने के लिए अगर आप गर्म पानी का इस्तमाल करते हैं तो इसे में instant water heater gizzard आपके लिए बहुत ही अच्छी choice बन जाते हैं और ये price में भी काफी affordable होता है वही दोस्तों अगर आप shower में नहाना पसंद करते हैं और आपको नहाने में काफी कम समय लगता है और गर्म पानी की भी जरूत अगर आपको ज्यादा होती है तो इसे में storage water heater gizzard आपके लिए अच्छी choice बन जाते है और ये safety feature के साथ भी आपको देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तों ये रहा detailed comparison instant और storage water heater gizzard के बीच में तो तोनू की ही best model की recommended buying link में आपको description box में available करा दी है आप अपने requirement के साथ से उन्हें चेकाउट कर सकते हैं उमेदे दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो ज़रा साभी अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को ज़्याद से लाइक कीजिए और अपने family, friends member के साथ ज़रूर शेक कीजिएगा अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट कीजिए मैं आपके सवालों का reply आपको ज़रूर दूँगा दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही मिलता है बहुत ज़र देख निव वीडियो में तब तक के लिए जाए हिन वंदे मातराओं